आइएगा फ्रेंड, एक बार फिर से हम आपको ladies trouser ki cutting बताएंगे किस प्रकार से करते हैं और विधिवत तरीके से बताएंगे और कम कपड़े में भी बताएंगे किस प्रकार से हमें निकालना है। तो ये कपड़ा हमारा एक बीस, एक बीस में हम ट्राउज़र फुल आपको कटिंग कर कर दिखाएंगे किस प्रकार से निकालना है। तो हम कपड़े को डबल, ये हमारा फोल्ड है इस प्रकार से अच्छे तरीके से इसको डबल यानी दो पल्ला है, इसे में किनारी अपनी तरफ है ये लंबाई के हिसाब से। अब पहले हम आपको नाप करके दिखा देते हैं। ये एक बीस है, एक बीस में हम ट्राउज़र की कटिंग आपको, आप लोग पैंट मत समझ लेना, एक बीस उसमें निकल आती है आराम से पैंट। फ़िलहाल इसका अर्ज बहुत कम होता है, इसमें निकालना इतनी जल्दी नामुमकिन है। फ़िलहाल हम बताएंगे किस प्रकार से निकालना है। तो सबसे पहले हम लास्टिकदार trouser ki cutting बताने जा रहे हैं आपको। पहले हम ये मार्क कर लेंगे, इसके बाद में हम दो इंच की लास्टिक के लिए यहाँ पे हम दो इंच इस प्रकार से निशान लगा देंगे। तो ये लास्टिक के लिए हमारी हो जाएगी मारी। अब इसके बाद में यहीं से हम लटक के लिए निशान लगाएंगे तेरह इंच। लटक साढ़े बारह या तेरह इंच आप रख सकते हैं। अब ये हमने तेरह इंच की लटक इस हिसाब से कर लिया है। अब यहीं से हम लंबाई, जहाँ से लास्टिक का दो इंच लिया था वहीं से लंबाई का निशान लगाएंगे हम। अब हम ट्राउज़र की लंबाई छत्तीस इंच इस प्रकार से निशान लगा देंगे और दो इंच या ढाई इंच ले लेंगे। यहाँ पे हम दो ही इंच दबाव रखेंगे और इस प्रकार से मोहरी का भी हम दोनों मारी कर लेंगे। अब इसके बाद में हम पहले रान, अब यहाँ पे रान का जब हम निशान लगाएंगे तो रान हम यहाँ पे साढ़े तेरह इंच, साढ़े तेरह या चौदह इंच आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम साढ़े तेरह इंच रखेंगे। तो इस प्रकार से किनारी से हम साढ़े तेरह या चौदह, तो यहाँ पे हम साढ़े तेरह इंच रखेंगे और यहाँ पे ये साढ़े तेरह हो चुका है। अब बीच का निशान लगाएंगे साढ़े तेरह का, तो पौने सात इंच यहाँ पे पौने सात आएगा और फिर डेढ़ इंची ये यहाँ पे लगा लिया। अब इसी प्रकार से ऊपर का भी निशान लगा लेंगे, साढ़े तेरह, डेढ़ इंची और प्लस पौने सात। अब इसी प्रकार से हम मोहरी की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पे हम पौने सात, ये बीच का है ना, यहाँ पे तीन और तीन दूना छः छः दूनी बारह मोहरी रखेंगे तो तीन इधर और तीन इधर, छः दूनी बारह हो जाएगी। अब इसी प्रकार से बीच वाली मार्किंग हम कर लेते हैं। अब ये बीच वाली हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब इधर साइड की जो हमने डेढ़ इंची का लिया था वहीं से लगाएंगे, तेरह इंची को डेढ़ इंची जो छोड़ा था। अब इस प्रकार से हम अब दोनों तरफ हम साइड की इस प्रकार से मार्किंग क्रॉस फंटी के माध्यम से इस प्रकार से कर लेंगे। अब इधर हमें कोई ज़रूरत नहीं है करने की। अब इसी प्रकार से इधर भी कर लेते हैं। अब ये हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब ये जो यहाँ पे गुटका लगा है इस हिसाब से लेना है हमें मार्किंग। ये वाला हमारा गलत है, ये वाली मार्किंग सही है, तो इसी के हिसाब से हम ये मार्किंग कर लेंगे। अब इसके बाद में हम पॉकेट के लिए यहाँ पे गुटका उठाएंगे, पहले दो इंच पे निशान लगा लेंगे, फिर साढ़े छः पॉकेट खोल लेंगे साढ़े छः इंच पे। अब ये हमारा फ्रंट पल्ला तैयार हो चुका। अब इसको हम कटिंग कर लेते हैं, फिर हम आपको बैक पल्ला की कटिंग बताते हैं। अब ये यहाँ पे हम मोहरी त्रिकोण इस प्रकार से डेढ़ इंची का एक निशान उठा लेंगे। यहाँ पे, यहाँ से हमारी चाक खुलेगी, इस प्रकार से गुटका उठा लेंगे। अब इस पीस का कपड़ा तो कम है तो हम इस प्रकार से बैक पल्ला निकालेंगे। इसको हम इस प्रकार से बिछा लेंगे। ये इधर का बचा हुआ था, इस हिस्से में एक पल्ला हम निकालेंगे। अब हम एक पल्ला इसमें निकाल लेंगे और एक पल्ला दूसरी तरफ निकालेंगे। अब इस प्रकार से हमने कपड़े को बिछा लिया है। अब यहाँ पे हम एक इंची का दबाव ले लेंगे और यहाँ पे डेढ़ इंची का ले लेंगे और यहाँ पर भी डेढ़ इंची का ले लेंगे और यहाँ पर भी। अब इसको हम इस प्रकार से जिस हिसाब से मैंने सामना में पल्ला में किया था उसी हिसाब से इधर भी हम कर देंगे। अब ये हमारा बैक पल्ला भी मार्किंग हो चुका है। अब इसको भी कटिंग कर लेते हैं। अब इसके बाद में दूसरा पल्ला हम इस हिसाब से कपड़े को बिछाएंगे। ये हमारा खड़ा निकल आएगा। फ़िलहाल कपड़ा कम था तो इसीलिए खड़ा निकालना पड़ेगा। अब इसी पे हम इस प्रकार से बराबर कपड़ा रख लेंगे और इसी बैक पल्ला पे उसी के हिसाब से हम कटिंग कर देंगे। इस हिसाब से हमारी trouser ki cutting हो जाएगी। आप किसी भी trouser ki cutting करना हो, अगर कम कपड़ा है तो इसी प्रकार से आप कटिंग कर सकते हैं।
अब इस प्रकार से ट्राउज़र की बैक पल्ला की दोनों कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद में हम इस पर सिलाई करेंगे। तो सिलाई आपको भी बताएंगे किस प्रकार से करना है। फ़िलहाल हमने अगले वीडियो में आपको एक नहीं दो बार हमने आपको बता चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारे पीछे वीडियो में जा कर के।